हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Everything is train channel पर। दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक और नई वीडियो में। आज हम बात करने वाले हैं बारह आठ सौ दो पुरुषोत्तम एक्सप्रेस के बारे में, जो कि नई दिल्ली से चलकर पुरी को जाती है। दोस्तों, इसकी पिछली वीडियो में हमने पुरी से चलकर नई दिल्ली बारह आठ सौ एक के बारे में जानकारी दी थी। यदि आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो वीडियो की डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, उस लिंक पर जाकर आप बारह आठ सौ एक के बारे में जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो बारह आठ सौ दो जो कि वाया कानपुर, चुनार, पंडित दीनदयाल उपाध्याय जंक्शन, गया, चंद्रपुरा, टाटानगर, हिजली, कटक होते हुए पुरी पहुंचती है, उसके बारे में हम संपूर्ण जानकारी प्राप्त करेंगे, तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिए। यदि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि इसी प्रकार की अच्छी अच्छी वीडियो हमारे चैनल पर अपलोड होती रहेंगी। और यदि बेल आइकन को आपने अभी तक नहीं दबाया तो बेल आइकन को भी दबा लें, जिससे कि जब भी वीडियो यहाँ पर प्रकाशित हो या अपलोड हो तो आपको तुरंत सूचना मिल जाए और आप उसे फटाफट देख लें। दोस्तों, जैसे हम यूट्यूब पर वीडियो डालते हैं, वैसे Khabri ऐप पर भी ऑडियो के माध्यम से ऑडियो डाली जाती है, जहां पर केवल आवाज़ यानी कि ऑडियो के माध्यम से आपको जानकारी दी जाती है इंडियन रेलवे के बारे में। तो ये हमारा चैनल है, आप जैसा कि देख सकते हैं यहाँ पर Everything is train नाम का चैनल है, वही सेम नाम हमने यहाँ पर भी रखा है। तो यदि अभी तक आपने चैनल को फॉलो नहीं किया है Khabri पर जाकर, तो वीडियो की डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दिया गया है, उस लिंक पर जाकर ज़रूर फॉलो करें और इस यहाँ पर भी सभी जानकारी को आराम से सुनें। तो बारह आठ सौ दो के बारे में हम पूरी जानकारी प्राप्त करेंगे पुरुषोत्तम एक्सप्रेस के बारे में। तो सबसे पहले इसकी एक छोटी सी जानकारी प्राप्त कर लेते हैं। इसका डिपार्टिंग टाइम जो है बाईस बज के पच्चीस मिनट रहता है दोस्तों, यानी कि ये नई दिल्ली से बाईस बज के पच्चीस मिनट रात को दस बज के पच्चीस मिनट पर चलती है। यहाँ पर प्लेटफॉर्म नंबर नौ पे नौ से चलती है और यहाँ पर सप्ताह के सातों दिन दिए गए हैं, यानी कि Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday और सैटरडे, सोमवार, मंगलवार सभी दिन दिए गए हैं, यानी कि प्रतिदिन आपको यह ट्रेन आपको नई दिल्ली से मिलेगी पुरी के लिए। दोस्तों, यह एक अगले दिन से अगले दिन, यानी कि आपको यहाँ पर यह रविवार को मिलती है तो यहाँ पर ट्यूसडे को पहुँचाती है, आपको पहुँचा देगी पुरी सुबह पाँच बज के तीस मिनट पर प्लेटफॉर्म नंबर दो पर। अब दोस्तों, ये एक सुपर फास्ट टाइप की ट्रेन है, ये एक्सप्रेस नहीं है ना ही मेल है, ये एक सुपर फास्ट टाइप की ट्रेन है। यदि आप जनरल डिब्बे में यात्रा करते हैं तो आपको सुपर फास्ट की टिकट कटानी पड़ेगी। अब आगे बात कर लेते हैं, तो इसका जो ट्रैवल टाइम है वो इकतीस घंटे पाँच मिनट का है, यानी कि इकतीस घंटे पाँच मिनट में आपको नई दिल्ली से लेकर पुरी पहुंचा देती है, जिसके बीच में उनतीस स्टेशनों पर रुकती है और अट्ठारह सौ उनसठ किलोमीटर की यात्रा तय करती है। इसकी एवरेज स्पीड उनसठ की निकल कर आती है और इसको मैक्सिमम परमिशनल स्पीड 130 किलोमीटर प्रति घंटा की दी गई है। अब पेंट्री कार और कैटरिंग की बात कर लेते हैं तो इसमें pantry car, on board catering और ई कैटरिंग तीनों सुविधाएँ आपको उपलब्ध हो जाएंगी। अब आगे बात कर लेते हैं, इसमें लगे हुए रैक और कोच की बात करते हैं तो जीएस और जीएस आप देख सकते हैं, जनरल और जनरल के दो डिब्बे आगे और पीछे लगे रहते हैं, यानी कि आपके जनरल के दो डिब्बे आपको मिल गए। अब इसके पश्चात दोस्तों एस वन से लेकर आप देख सकते हैं S two three four eight nine eleven twelve तक दिए गए हैं, यानी कि बारह डिब्बे आपको स्लीपर क्लास के मिल गए बिना एसी के सोने की व्यवस्था जिसमें रहती है। अब दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं बी वन से लेकर बी फोर तक दिए गए हैं, यानी कि थर्ड एसी के आपको चार डिब्बे मिलेंगे, जो कि स्लीपर जैसा ही होता है, उसको केवल एयर कंडीशन में बदल दिया जाता है, यानी उसमें एसी लगा दी जाती है। अब यहाँ पर ए वन देख सकते हैं आप, यानी कि एक डिब्बा आपको सेकंड एसी का मिलेगा। यहाँ पर पेंट्री कार का एक डिब्बा मिलने वाला है जिसमें आपके लिए खाना बनाया जाएगा। तो दोस्तों यदि आप ट्रेन में ही पे करके खाना लेना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको खाना अवश्य मिल जाएगा। उसका जो है चार्ज पहले नहीं लिया जाता, उसी समय आपसे ट्रेन में लिया जाएगा। अब बात कर लेते हैं कि कौन-कौन से स्टेशनों से होकर गुजरती है, वहाँ कितने समय के लिए रुकती है और उन कौन-कौन से स्टेशनों में प्लेटफार्म नंबर क्या रहने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहला इसका जो प्लेटफार्म है, जैसा कि आपको पता है कि नई दिल्ली से तो स्टार्ट ही होती है, तो सबसे पहले ये नई दिल्ली से रवाना होती है बाईस बज के पच्चीस मिनट पर, प्लेटफॉर्म नंबर पंद्रह से रात को बाईस बज के पच्चीस मिनट पर रवाना हो जाती है, यानी कि दस बज के पच्चीस मिनट पर रवाना होती है प्लेटफॉर्म नंबर पंद्रह से। अब इसका जो अगला स्टॉपिंग स्टेशन होता है वो होता है कानपुर सेंट्रल। कानपुर सेंट्रल ये सुबह के तीन बज के पचपन मिनट पर पहुंचती है और चार बजे रवाना हो जाती है प्लेटफॉर्म नंबर पाँच से। इसके बाद दोस्तों फतेहपुर पहुंचती है सुबह पाँच बज के दस मिनट पर, दो मिनट यहाँ रुकती है प्लेटफॉर्म नंबर दो पर और पाँच बज के बारह मिनट पर रवाना हो जाती है। इसके बाद इलाहाबाद जंक्शन पहुंचती है सुबह सात बज के पाँच मिनट पर, सात बज के पंद्रह मिनट पर आगे रवाना हो जाती है प्लेटफॉर्म नंबर पाँच से। इसके बाद मिर्ज़ापुर पहुंचती है सुबह आठ बज के पंद्रह मिनट पर और दो मिनट यहाँ रुकती है प्लेटफॉर्म नंबर दो पर, आठ बज के सत्रह मिनट पर आगे रवाना हो जाती है। इसके बाद दोस्तों यह पहुंचती है चुनार। चुनार पहुंचती है सुबह आठ बज के पैंतालीस मिनट पर प्लेटफॉर्म नंबर दो पर और आठ सैंतालीस पर आगे रवाना हो जाती है। इसके पश्चात पंडित दीनदयाल उपाध्याय, जो कि मुगल सराय जिसका पुराना नाम था, वहाँ पर पहुँचती है सुबह दस बज के अट्ठारह मिनट पर और दो नंबर प्लेटफॉर्म पर रुकती है। दस बज के तैंतीस मिनट पर आगे रवाना हो जाती है। इसके बाद दोस्तों भभुआ रोड पहुंचती है सुबह ग्यारह बज के बारह मिनट पर, एक मिनट यहाँ रुकती है प्लेटफॉर्म नंबर तीन पर और ग्यारह बज के तेरह मिनट पर आगे रवाना हो जाती है। इसके बाद दोस्तों यह पहुंचती है सासाराम।
सासाराम पहुंचती है सुबह ग्यारह बज के पैंतालीस मिनट पर और ग्यारह छियालीस पर आगे रवाना हो जाती है प्लेटफॉर्म नंबर तीन से। इसके बाद पहुंचती है डेरी ऑन सोन, जहां पर यह दोपहर के बारह बज के दो मिनट पर पहुंचती है। दो मिनट यहाँ रुकती है, बारह चार पर आगे रवाना हो जाती है प्लेटफॉर्म नंबर चार से। इसके बाद दोस्तों अनुग्रह नारायण रोड पहुंचती है दोपहर के बारह बज के सत्रह मिनट पर, बारह अठारह पर रवाना हो जाती है प्लेटफॉर्म नंबर तीन पर, यानी कि अनुग्रह नारायण रोड एक मिनट रुकती है। न, इसके बाद दोस्तों यह पहुंचती है गया जंक्शन, जहां पर दोपहर के एक बज के पंद्रह मिनट पर पहुंचती है, पाँच मिनट यहाँ रुकती है प्लेटफॉर्म नंबर दो पर, एक बज के बीस मिनट पर रवाना हो जाती है आगे। इसके बाद दोस्तों यह पहुंचती है पहाड़पुर तेरह बज के उनसठ मिनट, यानी कि एक बज के उनसठ मिनट दोपहर के और दो बज के एक मिनट पर रवाना हो जाती है प्लेटफॉर्म नंबर तीन से। पहाड़पुर के बाद दोस्तों पहुंचती है कोडरमा दोपहर के दो बज के पैंतीस मिनट पर, तीन मिनट यहाँ रुकती है, दो बज के अड़तीस मिनट पर रवाना हो जाती है प्लेटफॉर्म नंबर तीन से। इसके बाद दोस्तों हजारीबाग रोड पहुँचती है दोपहर के तीन बज के बारह मिनट पर और दो मिनट के लिए यहाँ भी रुकती है प्लेटफॉर्म नंबर तीन पर। इसके बाद दोस्तों हजारीबाग के बाद यह पहुँचती है पारसनाथ। पारसनाथ दोस्तों यहाँ पर पहुँचती है ट्रेन दोपहर के तीन बज के छत्तीस मिनट पर और यहाँ पर दो मिनट रुकती है, केवल दो मिनट रुकती है यहाँ पर दोस्तों प्लेटफॉर्म नंबर दो पर। इसके बाद दोस्तों यह पहुँचती है नेताजी सुभाष चंद्र बोस। नेताजी सुभाष चंद्र बोस पहुँचती है शाम को चार बज के दस मिनट पर और यहाँ पर पाँच मिनट के लिए रुकती है प्लेटफॉर्म नंबर दो पर। इसके बाद दोस्तों चंद्रपुरा पहुँचती है, चंद्रपुरा शाम को चार बज के बयालीस मिनट पर पहुँचती है, दो मिनट यहाँ भी रुकती है प्लेटफॉर्म नंबर एक पर। इसके बाद दोस्तों यह पहुँचती है Bokaro steel city. Bokaro steel city पहुँचती है यह सत्रह बज के पचपन मिनट, यानी शाम को पाँच बज के, सॉरी दोस्तों पचपन नहीं पंद्रह मिनट, पाँच बज के पंद्रह मिनट पर पहुंचती है, पाँच मिनट यहाँ रुकती है प्लेटफॉर्म नंबर दो पर। इसके बाद दोस्तों यह पुरुलिया जंक्शन पहुंचती है शाम को छः बज के बीस मिनट पर, दो मिनट के लिए यहाँ भी रुकती है प्लेटफॉर्म नंबर तीन पर। इसके बाद शायद दोस्तों चांडिल जंक्शन पहुंचती है शाम को सात बज के तेरह मिनट पर, यहाँ पर भी दो मिनट रुकती है, यहाँ पर कोई प्लेटफॉर्म इसका निश्चित नहीं है। इस चांडिल जंक्शन के पश्चात दोस्तों यह पहुंचती है टाटानगर जंक्शन, जहां पर यह रात को आठ बज के सात मिनट पर पहुंचती है और यहां से रवाना होती है आठ बज के बाईस मिनट पर। प्लेटफॉर्म नंबर इसका नंबर यहाँ चार रहता है। इसके बाद दोस्तों घाटशिला पहुंचती है रात को आठ बज के संतावन मिनट पर, एक मिनट यहाँ रुकती है प्लेटफॉर्म नंबर तीन पर। इसके पश्चात दोस्तों हिजली पहुँचती है, हिजली पहुँचती है रात को दस बज के उनतीस मिनट पर और दस बज के सैंतीस मिनट पर रवाना हो जाती है प्लेटफॉर्म नंबर दो से। इसके पश्चात दोस्तों बालेश्वर पहुंचती है रात को बारह बज के चार मिनट पर यानी कि जीरो जीरो चार पर और बारह चार, बारह नौ पर रवाना हो जाती है प्लेटफॉर्म नंबर दो से। इसके पश्चात दोस्तों भद्रक पहुंचती है रात को एक बज के अट्ठारह मिनट पर और बीस, एक बज के बीस मिनट पर रवाना हो जाती है प्लेटफॉर्म नंबर दो से। भद्रक के बाद दोस्तों यह पहुंचती है जाजपुर केंदुझर रोड, जहां पर ये इसका प्लेटफार्म जो रहता है वो तीन रहता है। एक बज के छप्पन मिनट पर पहुंचती है, एक अंठावन पर रवाना हो जाती है। इसके बाद दोस्तों कटक पहुंचती है सुबह तीन बजे, तीन बजे यहाँ पर कटक पहुंचती है। प्लेटफॉर्म नंबर यहाँ पर इसका रहता है तीन और तीन बज के पाँच मिनट पर रवाना हो जाती है। भुवनेश्वर पहुंचती है तीन बज के पैंतालीस मिनट पर, तीन पचास पर रवाना हो जाती है प्लेटफॉर्म नंबर चार से। इसके पश्चात दोस्तों यह पहुंचती है खोरदा रोड जंक्शन, जहां पर सुबह चार बज के बीस मिनट पर पहुंचती है। यहाँ पर चार बज के बीस मिनट लिखा है मैंने प्लेटफॉर्म नंबर चार पर, और यहाँ भी पाँच मिनट के लिए यहाँ रुकती है। दोस्तों इसका लास्ट स्टॉपिंग स्टेशन होता है पुरी, जहाँ पर ये सुबह पाँच बज के तीस मिनट पर पहुँचती है। यहाँ पर इसका प्लेटफॉर्म नंबर निश्चित नहीं होता है, कभी जो प्लेटफॉर्म खाली रहता है उसी पे इसको लाया जाता है। तो दोस्तों ये थी जानकारी पुरुषोत्तम एक्सप्रेस के बारे में, जो कि नई दिल्ली से चलकर पुरी को जाती है। दोस्तों यदि पुरी से चलकर नई दिल्ली को जाने वाली पुरुषोत्तम एक्सप्रेस के बारे में जानकारी यदि चाहिए आपको, तो वीडियो की डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, उस लिंक पर जाकर आप अवश्य देखें। धन्यवाद।